आज जैसे ही मैं किचन में गई, हस्बैंड ने कहा कुछ ऐसा बनाओ जो एकदम नया हो, बहुत ही टेस्टी हो, यूनिक हो और रेसिपी ऐसी बनाना जिसे बनाने में ऑयल बहुत ही कम इस्तेमाल हो, साथ ही रेसिपी हेल्दी भी हो। ये सब सुनते ही मेरे मन में विचार आया कि क्यों ना गेहूं के आटे का आज नाश्ता बनाया जाए। तो बस फिर क्या था, मैंने बोल में डेढ़ कप ले लिया गेहूं का आटा और अब यहाँ मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप सूजी। मोटी बारीक जो भी सूजी हो वो ली जा सकती है। अब सूजी डालने के बाद मैंने इसमें डाल दिया आधा चम्मच नमक। अब आपको इसमें आधा चम्मच अजवाइन डालना है। अजवाइन ज़रूर डालिएगा, इसका एक बहुत अच्छा टेस्ट आता है और ये डाइजेशन में बहुत हेल्पफुल होती है। एक चम्मच सफ़ेद तिल डाल दिए और दो चम्मच कसूरी मेथी हाथों से क्रश करते हुए डाली। अब यहाँ इसमें डालेंगे आधा चम्मच दरदरा पिसा हुआ सौंफ। ये ज़रूर डालिएगा, इसका जो फ्लेवर है ना इस रेसिपी को एक अलग ही लेवल पर पहुँचा देगा। सारी चीज़ों को आटे में आप बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें आप डालेंगे ऑयल। मैंने यहाँ इसमें वन टेबल स्पून ऑयल डाला है। ऑयल को बहुत अच्छे से हमें मिक्स करना है। ये रेसिपी ऐसी बन रही है जिसे आप breakfast में खा सकते हैं, लंच में खा सकते हैं या डिनर में भी इसे खाया जा सकता है। इसे आप कोई गेस्ट आने पर भी बना सकते हैं, घर में कोई पार्टी है तब बना सकते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन के लिए भी इसे बनाकर दिया जा सकता है। अब ऑयल को मिक्स करने के बाद आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक डो लगाकर तैयार करेंगे। जो डो आप लगाएंगे वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है, हल्का सा हार्ड डो लगाकर हम तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने ये डो तैयार कर लिया है और बस अब हम इसे ढककर रख देंगे 10 मिनट के लिए ताकि इसे सूजी जो डाली है वो अच्छे से फूल जाए। तब तक हम चलते हैं अगले प्रोसेस की ओर। यहाँ गैस पर मैंने रखा है एक पैन और इसमें आपको एक चम्मच तेल डालना है और जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें आप आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। जैसे ही जीरा तड़केगा आधा चम्मच इसमें आप राई डाल दें और उसके बाद इसमें दो तीन पिंच हींग डाल दें। अब आप सभी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भूनेंगे। जीरा और राई को आप बहुत ही अच्छे से तड़कने देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर इसमें डालेंगे प्याज। मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक कट करके इसमें डाल दिया है। एक चम्मच इसमें जा रहा है अदरक, अदरक को घिस कर डाला है। प्याज और अदरक को बहुत अच्छे से मीडियम फ्लेम पर भूनना है। अदरक ज़रूर डालिएगा, इसका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पर देखिए प्याज का कलर हल्का हल्का चेंज होने लगा है। तो बस इस स्टेज पर जाएंगे मसाले। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर, नमक आधा चम्मच और इसमें जा रहा है आधा चम्मच दरदरा पिसा हुआ सौंफ पाउडर।
और इसमें हम डाल देंगे तीन हरी मिर्च जिन्हें बारीक कट करके डाला है। आधा चम्मच डालेंगे गरम मसाला, आधा चम्मच आमचूर पाउडर। अब सभी मसालों को आप बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और प्याज के साथ में इन्हें भी भूनेंगे। अगर आपको लगता है कि ये मसाले जल रहे हैं तो आप इसमें एक से दो छोटे चम्मच पानी डाल सकते हैं और बहुत अच्छे से इस मसाले को आपको पका लेना है। अब यहाँ पर मैंने इसमें ये डाल दिया है पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को मैंने बहुत बारीक कट करके लिया है और ये इसमें डाल दी है। पत्ता गोभी को इसमें बहुत अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अगर आप पत्ता गोभी खाना पसंद नहीं करते हैं तो इसकी जगह फूल गोभी का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। यहाँ पर लगभग डेढ़ दो मिनट के लिए मैंने इसे कुक किया है और अब इसमें जा रहा है उबला हुआ आलू। तो एक बड़े साइज़ के आलू को उबाल कर छील कर मैश करके इसमें डाला है। आलू के जो मोटे टुकड़े हैं ना, उन्हें इस तरीके से आपको बहुत अच्छे से मैश कर देना है। अब इस मसाले को दो मिनट के लिए और आपको पकाना है। बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाएंगे क्योंकि पत्ता गोभी को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, इसका क्रंच हम बरकरार रखेंगे। तो बस अब आप फ्लेम को ऑफ कर दीजिए और इसमें हरा धनिया डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अब इसे अलग बर्तन में निकाल कर आप ठंडा करें और जब ये आलू पत्ता गोभी का मसाला ठंडा हो जाए तो इसमें आप डालें मूंगफली। तो मैंने इसके अंदर ये भुनी हुई हल्की मसाला वाली जो मूंगफली होती है ना, वो ऐड की हैं। आप बिना मसाला वाली भी सादा जो मूंगफली होती है ना भुनी हुई, वो भी डाल सकते हैं। इन्हें बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। मूंगफली का टेस्ट इस रेसिपी में बहुत अच्छा आएगा। अब देखिए जो हमने आटा लगा के रखा था वो अच्छे से सेट हो गया है। तो एक बार फिर से लगभग एक मिनट के लिए आटे को और गूंद लेंगे। जो सूजी है अच्छे से फूल गई है और पहले से थोड़ा टाइट हो चुका है आटा। अब यहाँ पर आपको इसे लोइयाँ बनानी है। यहाँ पर आपको जो लोइयाँ हैं ना वो बहुत बड़ी-बड़ी नहीं बनानी है। घर में जो पूरियाँ बनती है ना उनके लिए जैसी आप लोई तोड़ते हैं ना, बस वैसी ही लोइयाँ ये आपको तोड़नी है। तो यहाँ पर सारे आटे से पहले मैंने लोई तोड़ ली है। अब आपको करना क्या होगा, एक एक लोई इस तरीके से उठानी है, हाथों के बीच में रखकर गोल गोल करें और अब इसे इस तरह दबाकर आप कटोरी वाला शेप दें। बीच में से भी बहुत ज़्यादा पतला इसे नहीं करना है। तो ये कटोरी वाला शेप देने के बाद अब जो मसाला तैयार किया है ना पत्ता गोभी, आलू और मूंगफली का, वो हमें इसके अंदर भरना है। बहुत अच्छे से मसाला भरिएगा तभी ये नाश्ता टेस्टी लगेगा। मसाले को अंगूठे की सहायता से अंदर की तरफ दबाएं और इसे इस तरीके से पैक करें। बहुत अच्छे से पैक करना है, दोनों हाथों के बीच में रखकर इस तरीके से गोल गोल बॉल आपको तैयार कर लेना है। बस इसी तरीके के मसाला बॉल्स आपको सारे बनाकर तैयार करने हैं। अब यहाँ गैस पर मैंने अप्पम पैन रखा है और इसे हल्का हल्का ऑयल लगाकर चिकना करेंगे और यहाँ पर हल्का हल्का सा ऑयल इनके अंदर भी डाल देना है। बहुत ज़्यादा ऑयल मत डालिएगा, बस थोड़ा थोड़ा दो दो चार चार बूंद ऑयल डालना है। और उसके बाद मैंने सभी सांचों के अंदर डाल दिए हैं यहाँ पर थोड़े थोड़े सफ़ेद तिल और इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। तो यहाँ पर थोड़े से धनिए के पत्ते भी डाल देते हैं। इस तरह क्या होगा, रेसिपी दिखने में भी अच्छी लगेगी और ये तिल हरा धनिया से रेसिपी का टेस्ट भी बढ़ेगा।
सभी चीज़ों को इस तरीके से इसमें आपको फैला देना है ताकि इसे सभी तरफ ये तिल और हरा धनिया रेसिपी में लग जाए। और अब यहाँ ये हल्का सा गर्म हो चुका है, तो बस जो हमने बॉल्स तैयार किए हैं वो हम इसके अंदर रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसमें ये सभी सांचों में बॉल्स रख दिए हैं। अब आप इसे ढक देंगे और ढक कर पाँच से सात मिनट के लिए एक तरफ से लो फ्लेम पर इन्हें सिकने देंगे। और अब देखिए मैंने इसे ओपन किया, ऊपर से देख सकते हैं ये ड्राई हो गए हैं। तो बस इसके ऊपर हल्का हल्का ऑयल लगा देंगे ताकि से जब आप इन्हें पलट कर सेकें तो दूसरी तरफ से भी ये अच्छे सेकें। तो थोड़ा थोड़ा ऑयल लगा दिया है और अब हम इन्हें पलट देंगे। ये देखिए ये सभी बॉल्स नीचे से सेक चुके हैं, तो इन्हें इस तरीके से पलट कर दूसरी तरफ से भी हमें सेकना है। तो सारे बॉल्स को आप ऐसे ही पलट देंगे और दूसरी तरफ से इन्हें सेकने के लिए अब आपको बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा। अगर आपके पास अप्पम पैन ना हो ना तो आप इन्हें फ्राई करके भी तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर सभी को पलटने के बाद ढक देती हूँ और पाँच सात मिनट बाद हम इन्हें फिर से चेक करेंगे। अब कुछ देर बाद मैं इसे ओपन कर रही हूँ और ये देखिए अब मैं आपको इन्हें पलट कर दिखाती हूँ। हमारे ये जो बॉल्स हैं ना सभी तरफ से अच्छी तरह सिक गए हैं, कलर बहुत अच्छा आ गया है, एकदम खस्ता हो गए हैं। तो बस इन्हें हमें निकाल लेना है। तो ये मज़ेदार सी रेसिपी मैंने घर में ही उपलब्ध सामान से बनाई है। इसके लिए मुझे कुछ भी स्पेशल मार्केट से नहीं लाना पड़ा है। तो जब भी आपके घर में किसी का मन करे कुछ स्पेशल नया टेस्टी खाने का, और वो भी गेहूँ के आटे का बना हुआ कुछ हो, तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं।
ये रेसिपी मेरे हस्बैंड को इतनी पसंद आई कि उन्होंने ये breakfast में तो खाई, साथ ही लंच और डिनर के लिए भी मेरे से बनवाई। तो आप भी इसे बनाएं, ये बाहर से एकदम खस्ता मज़ेदार है और अंदर चटपटी सी स्टफिंग है जो इसे बहुत मज़ेदार बनाती है। रेसिपी पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।